आज की इस वीडियो में 3D animation की मदद से हम देखेंगे कि gas lighter कैसे काम करता है। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप तीन चीज़ें सीखेंगे। पहला, gas lighter के अंदर क्या क्या होता है। दूसरा, gas lighter कैसे काम करता है। और तीसरा, स्पार्किंग बॉडी और ignation rod के बीच में ही क्यों होती है। वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट करते हैं। एक gas lighter लें, इसे उंगली पर रखें और Push button दबाएं। लगाना झटका। खैर, इस एक्सपेरिमेंट से एक बात तो साफ है कि इस लाइटर में स्पार्किंग हाई वोल्टेज की वजह से हो रही है, लेकिन इतने छोटे से लाइटर में इतना हाई वोल्टेज आया कहाँ से? इस सवाल का जवाब आपको वीडियो में आगे मिल जाएगा, लेकिन उससे पहले आइए इसे खोलकर देखते हैं कि इसके अंदर क्या क्या होता है। इसे मुख्य रूप से दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला Hammer assembly, दूसरा piezo assembly. Hammer assembly में मुख्य रूप से चार चीजें होती हैं: outer spring, casing, inner spring और हैमर। इस पूरी Hammer assembly को इस plastic casing के अंदर रखा जाता है। पीजो असेंबली में भी चार चीजें होती हैं: plastic cover, ignition rod, piezoelectric crystal और Impact rod. Ignation rod और Impact rod metal के बने होते हैं। इनके बीच में piezoelectric crystal को रखा जाता है। piezoelectric crystal एक विशेष प्रकार का मटेरियल है जो प्रेशर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदल देता है। मतलब यह कि इस पर फोर्स लगाने पर यह इलेक्ट्रिक वोल्टेज जनरेट करेगा। जितना अधिक फोर्स होगा, वोल्टेज भी उतना ही अधिक जनरेट होगा। Gas lighter के केस में यह लगभग 7000 वोल्टेज तक हो सकता है। इस plastic casing का डिजाइन कुछ खास है। आइए इसे काट कर देखते हैं। आप देख सकते हैं कि इसका डायमीटर अचानक से कम हो रहा है। इसके बड़े डायमीटर वाले भाग में outer spring रुकती है और इसके छोटे डायमीटर वाले भाग में हैमर फंसता है। आइए अब देखते हैं कि जब आप Push button को दबाते हैं तो Hammer assembly के अंदर क्या हो रहा होता है। Push button को दबाने के साथ ही Hammer assembly नीचे आती है। हैमर केसिंग के नीचे आने के साथ ही हैमर भी नीचे आता है, लेकिन यह plastic casing में फंस जाता है और inner spring को कंप्रेस करने लगता है, जिससे हैमर लोड होता है।
hammer casing के और अधिक नीचे आ जाने पर यह hammer को सेंटर की ओर धकेल देता है, जिससे hammer inner spring के दबाव के कारण तेजी से नीचे की ओर गिरता है और Impact rod से जा टकराता है। बदले में impact rod piezoelectric crystal से तेजी से टकराता है, जिससे हाई वोल्टेज जनरेट होता है। ignation rod पर पॉजिटिव चार्ज होता है और Impact rod और वाशर के जरिए बॉडी पर निगेटिव चार्ज होता है। बहुत अधिक वोल्टेज होने के कारण spark क्रिएट होता है। Push button को छोड़ने पर outer spring के दबाव के कारण पूरी hammer assembly और Push button ऊपर आते हैं और लाइटर दोबारा उपयोग करने के लिए तैयार है। आइए अब समझते हैं कि spark ignation rod और बॉडी के बीच में ही क्यों होता है। इसका उत्तर बड़ा ही सिंपल है। चूंकि ignation rod पर पॉजिटिव चार्ज होता है और बॉडी पर नेगेटिव चार्ज होता है और स्पार्किंग पॉजिटिव और निगेटिव टर्मिनल्स के बीच में ही होती है, इसलिए हमेशा स्पार्किंग ignation रॉड और बॉडी के बीच में ही होती है। आशा करते हैं आप Gas lighter की Working को बेहतर तरीके से समझ गए होंगे। इस तरीके की कई 3D animation videos इस चैनल पर अपलोड की जा चुकी हैं, जिनमें से कुछ आपको स्क्रीन पर दिख रही हैं। इन पर क्लिक करके आप इन्हें भी देख सकते हैं।